Hi everyone, welcome back to my channel. My name is Anil और React js की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं Bootstrap की, कैसे इसको इंस्टॉल कर सकते हैं, ये होता क्या है, कैसे इसको रजिस्टर करेंगे, एग्जाम्पल, इंटरव्यू क्वेश्चन, सारी चीज़ें मैं आपसे पूछ लूँगा, राइट। सो, अच्छा, मैं एक चीज़ बता देता हूँ, जो भी मैं वीडियोस बनाता हूँ तो उनका एक एग्जाम्पल भी हम देखते हैं वीडियो के अंदर, और जो वो कोड होता है मैं गिटहब के ऊपर डाल देता हूँ और उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दे देता हूँ। सो वहाँ पे आप चेक कर लीजिए करिए अगर आपको कोड की ज़रूरत हो तो, राइट। सो स्टार्ट करते हैं। Bootstrap बेसिकली होता क्या है? देखो, Bootstrap एक सी एस एस और जे एस की लाइब्रेरी होती है जो हमें क्या करती है कि रिस्पॉन्सिव वेबसाइट प्रोवाइड करती है, और बटन्स के ऊपर और या फिर हम कुछ अलर्ट बॉक्स यूज़ कर रहे हैं, ग्रिड यूज़ कर रहे हैं, उसके लिए अच्छा सा एक सेटअप दे देती है ताकि हम कम टाइम में अच्छा स्टाइल कर पाएँ, अच्छा डिज़ाइन कर पाएँ और सारा का सारा रिस्पॉन्सिव। और रिस्पॉन्सिव मतलब कि वो हम मोबाइल के ऊपर देखेंगे तब भी हमको बहुत अच्छा दिखेगा, लैपटॉप पे देखेंगे तो भी बहुत अच्छा दिखेगा, और टैबलेट पे देखेंगे तो भी बहुत अच्छा दिखेगा, राइट। मैंने बेसिक बता दिया, वैसे वैसे तो काफ़ी डीप में जा सकते हैं, बट मैंने आपको बेसिक आइडिया दे दिया। सो, इसको इंस्टॉल कैसे कर सकते हैं? सो, इंस्टॉल करने के लिए आपको जस्ट लिखना है React bootstrap, राइट। सो जब आप जाओगे ना तो आपको पहला लिंक मिलेगा react minus bootstrap dot GitHub dot I O. इसी लिंक के ऊपर जाना, और भी बहुत सारे लिंक मिलेंगे आपको, उनके ऊपर मत जाना बिकॉज यही ऑफिशियल साइट है इनकी, राइट। सो यहाँ पे आप जाओगे तो आपको करंट वर्जन मिल जाएगा फोर पॉइंट फाइव। सो कुछ लोग अभी फाइव के लिए बता देते हैं कि डायरेक्टली फाइव कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं, वो ऑफिशियल नहीं है अभी के लिए, तो वो मैं रिकमेंड नहीं करूँगा। जो यहाँ पे करंट वर्जन दिया होता है आप वही यूज़ करो, राइट। ऑल राइट, सो देखो जैसे ही आप थोड़ा सा नीचे आओगे सो इसके अंदर आपको मिलेगा get started. So get started पे क्लिक करो और यहाँ पे आपको ये बता देगा कि ये वाली आप इस तरीके से लाइब्रेरी इंस्टॉल कर सकते हो। यहाँ पे दो लाइब्रेरी हैं, एक तो React Bootstrap और एक Bootstrap, राइट। आप इसको कॉपी कर लो या फिर बिना कॉपी करे वैसे आप इसको टाइप कर लो, it's totally up to you. और जस्ट टर्मिनल ओपन करो और यहाँ पे थोड़ा सा मैं इसको ओपन ऊपर करता हूँ और इसको पेस्ट कर दो, राइट। सो ये इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगा और जैसे ही इंस्टॉल होगा तब आप उसको यूज़ कर पाओगे Bootstrap को, राइट। अच्छा, इसके साथ साथ हमें कुछ और भी चीज़ें करनी पड़ती हैं। बात आती है कि हम component को कैसे इंपोर्ट करेंगे, राइट। component इंपोर्ट करने से पहले एक चीज़ जो इंपॉर्टेंट है वो आपको बताया हूँ। देखो ये प्रोडक्शन के लिंक्स वगैरह दिए हुए हैं, इनको इनके ऊपर जाने की जरूरत नहीं है, ना ही हमें इनकी जरूरत है। और एक यहाँ पे दिया हुआ है लिंक इस तरीके से यूज़ करने की, ये भी आप मत यूज़ करना। सी एस एस को आप इस तरीके से यूज़ करना, राइट। जो ये वाला लिंक है इसको ज़्यादा यूज़ करने की जरूरत नहीं है बिकॉज ये जो लिंक है ये सी डी एन का होता है। अगर आपका इंटरनेट नहीं चल रहा होगा तो फिर ये चलेगा नहीं, काम नहीं करेगा, राइट। तो आप ये वाला यूज़ करो। इसको आपको कहाँ रखना है, index dot J S file होती है ना जो, उसके अंदर रखो आप। ये इसकी जो सी एस एस की लाइब्रेरी होती है उसका पाथ होता है। सो आप इंडेक्स डॉट जे एस है, यहाँ पे आओ और यहाँ पे इसको इस तरीके से यूज़ कर लो, राइट। जैसे आपने ये यूज़ कर लिया और जस्ट आपका ये भी लाइब्रेरी भी इंस्टॉल होने वाली है। अब देखो ये इंस्टॉल होने के बाद में अब आपको डिपेंड करता है कि आपको यूज़ क्या करना है। इसके अंदर तो बहुत सारे component होते हैं। अगर मैं यहाँ पे जाऊँ तो राइट। अगर मैं इनकी बात करूँ, अकॉर्डियन है, गैजेट्स है, बटन्स हैं, कार्ड्स हैं, तो आप ये किस तरीके से यूज़ करोगे, राइट। अच्छा, तो इन्होंने जस्ट एक एग्जांपल दिया हुआ, वो एग्जांपल दे के दिखाता हूँ और फिर बाद में आप और भी तरीके हैं, राइट। सो इन्होंने क्या यूज़ करा हुआ है, या तो आप इस तरीके से यूज़ कर लो बटन को, जैसे कि बटन निकालना है तो यहाँ पे, बट आप डायरेक्टली ये तरीका भी यूज़ कर सकते हो, राइट। तो आपको लिखना क्या है यहाँ पे, लेट से आप ऐप डॉट जे एस के अंदर आते हो, इसको मैं बंद कर देता हूँ ना। यहाँ पे आप जाओगे और यहाँ पे लिखो इंपोर्ट समथिंग फ्रॉम और यहाँ पे लिखो React Bootstrap, राइट। और यहाँ से जैसे इंपोर्ट कर लो जो भी आपको यूज़ करना है, लेट से आपको बटन यूज़ करना है तो आप इस बटन को इंपोर्ट कर लो और बटन को इंपोर्ट करके आप क्या क्या करोगे, आप इस तरीके से यूज़ कर सकते हो और यहाँ पे लिख सकते हो क्लिक मी, राइट। अगर इसके पास इवेंट देखें तो ऑलमोस्ट सारे के सारे सेम इवेंट ही होते हैं, जैसे कि हम ऑन क्लिक वगैरह हम नॉर्मली यूज़ करते हैं ना, सारे के सारे वही वाले इवेंट होते हैं। जस्ट लिखो ऑन क्लिक और यहाँ पे आप एरो फंक्शन बना के एक अलर्ट करवा के देख सकते हो for a moment, right. Just मैं शो करना चाहता हूँ कि आप ये किस तरीके से काम करेगा ऐसे। और अब यहाँ पे आओ और इसको कई बार हो सकता है जब आप फर्स्ट टाइम करोगे तो इसको आपको रिस्टार्ट भी करना पड़े, कई बार नहीं भी करना पड़ता। जैसे इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे अलर्ट हो रहा है, दैट मीन्स बटन अच्छे तरीके से काम कर रहा है, राइट। बटन के पास आप यहाँ पे बेसिकली क्लासेस वगैरह भी दे सकते हो, वेरिएंट वगैरह भी दे सकते हो और बहुत सारे प्रॉपर्टीज होते हैं। वो आपको कैसे पता चलेगा, वो आप देखो, जैसे कि बटन्स हैं, यहाँ पे क्लिक करो आप, राइट, और बटन के ऊपर देखो किस तरह के कितने सारे वेरिएंट्स एंड ऑल हैं। जस्ट इसको कॉपी कर लो यहाँ से इस तरीके से, राइट, सारे के सारे बटन्स दिख जाएंगे आपको एक साथ ही, और यहाँ पे पेस्ट कर दो, राइट। और अब हम देखते हैं कि हमें क्या आउटपुट दिख रहा है। देखो इतने सारे बटन्स होते हैं, सारे के सारे हमें दिख गए हैं, राइट। इसी तरीके से और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं। लेट से आप अलर्ट्स यूज़ करना चाहते हो तो अलर्ट्स पे क्लिक करो तो अलर्ट्स भी इतने सारे होते हैं, तो आप यहाँ पे इसको कॉपी करो यहाँ से कोड को, राइट, और जस्ट यहाँ पे पेस्ट कर दो। अब मैं बटन्स को हटा रहा हूँ सबको और यहाँ पे लगा दे रहा हूँ। अच्छा, ये आपको यूज़ करना पड़ेगा इस तरीके से जेएसएक्स के अंदर। तो आप अभी देखोगे ना तो आपको काफ़ी सही और बहुत सारे अलर्ट्स दिख जाएंगे, बट आपको शायद समझ में आए ना आए। अच्छा, एक चीज़ तो ये, जैसे अलर्ट हमने यहाँ पे यूज़ करा ना, जो भी चीज़ यूज़ करोगे उसको इंपोर्ट करना जरूरी है। यहाँ पे, यहाँ पे अलर्ट जैसे आप लिखना शुरू करोगे इसका अपने आप सजेशन मिल जाएगा आपको। और अब देखो इतने सारे अलर्ट, अच्छा ये कैसे आ गए, क्योंकि इसने ना लूप चला दिया, लूप अब तक हमने पढ़ा नहीं है, तो डोंट वेरी, लेट से कि हम लोग वार्निंग्स यूज़ करना चाहते हैं, तो इसको कॉपी करो और इन सबको हटा दो लूप को इस तरीके से, राइट। तो आप यहाँ पे अलर्ट यूज़ करो और वेरिएंट के जगह पे इस तरीके से ये वाला वेरिएंट डाल दो और इस तरीके से कर दो, राइट। कीज़ वगैरह की हमें ज़रूरत नहीं है अभी के लिए, और आपको ये सिंपल सा अलर्ट मिल गया। और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं इसके अंदर, अकॉर्डियन है, देखो आप अकॉर्डियन भी यूज़ कर सकते हो यहाँ से, राइट। जैसे इस पर क्लिक करोगे तो ये ओपन क्लोज होते हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, तो उनको आप यूज़ कर सकते हो ईजिली, कोई प्रॉब्लम आएगी नहीं। सो ये था बेसिक फंडा। हाँ, एक वीडियो और आएगा जिसके अंदर ये मैंने बेसिक इंस्टॉलेशन करना बताया, जिसके अंदर मैं बहुत सारी चीज़ें यूज़ करके बताऊंगा। अभी तो मैंने एक दो चीज़ें यूज़ करके बताई ना, बहुत सारी, वो अराउंड 25 या 30 मिनट का वीडियो होगा I think, right. So that's all for this video. And अच्छा, लास्ट वीडियो के अंदर मैंने क्वेश्चन पूछा था कि क्या हम normal C S S and modular C S S को एक साथ यूज़ कर सकते हैं क्लास नेम के अंदर? बिल्कुल कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। आप इनलाइन सी एस एस भी एक साथ यूज़ कर सकते हो, जितने मर्जी चाहो जो मर्जी चाहो यूज़ कर सकते हो। एंड uh, इस वीडियो के अंदर मेरे पास एक क्वेश्चन है, जैसे कि हमारे पास Bootstrap uh, एक लाइब्रेरी है, तो क्या वैसे ही हमारे पास कुछ और भी लाइब्रेरी हैं जो इस तरीके का रिस्पॉन्सिव और स्टाइलिश चीज़ें हमें प्रोवाइड करते हैं? अगर आपको उसका नाम पता है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिखो। हाँ, आपको मैं बताऊँ, एक लाइब्रेरी है वो बहुत ज़्यादा यूज़ होती है, इवन Bootstrap से भी ज़्यादा यूज़ होती है, राइट। बट लोगों को Bootstrap पसंद है। जब आप लोग रियल प्रोजेक्ट में काम करोगे तो लोग Bootstrap कम यूज़ करते हैं, उस लाइब्रेरी को ज़्यादा यूज़ करते हैं। उसका नाम बताओ या फिर मैं आपको बता दूंगा नेक्स्ट वाली वीडियो के अंदर। So bye bye, take care and God bless you.